नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। Apna Saksham point YouTube channel पर एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। 1st grade history subject के TEST SERIES Solution में आज 30 नंबर क्लास, इसके अंदर हम पढ़ेंगे world history से संबंधित प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के कारण, घटनाएं और परिणाम तथा इसके साथ ही संयुक्त और राष्ट्र संघ और सयुंक्त राष्ट्र संघ के बारे में। तो करते हैं आज की क्लास को शुरू। आज की क्लास का पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। तो इसमें से कौन सा कथन है जो असत्य है यह बताना है। पहला कथन है कि अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में बिस्मार्क ने रूस व ऑस्ट्रिया के साथ मिलकर तीन सम्राटों का संघ बनाया था। तो बिस्मार्क ने रूस व ऑस्ट्रिया के साथ मिलकर तीन सम्राटों का संघ अठारह सौ बहत्तर में बनाया, यह सत्य है। अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में जर्मनी ने ऑस्ट्रिया के साथ संधि कर द्विगुट का निर्माण किया था, यह भी सत्य है। अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में बिस्मार्क ने रूस के साथ पुनराश्वासन संधि की थी, यह भी सत्य है। और चौथा ऑप्शन है कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया व इटली का ट्रिपल अलायंस अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बना था। तो जर्मनी, ऑस्ट्रिया व इटली का जो ट्रिपल अलायंस बना था यह अठारह सौ चौरासी में नहीं बल्कि अठारह सौ बयासी में बना था। तो चार नंबर ऑप्शन है जो इसका असत्य है, असत्य कथन पूछा है, चार नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। प्रथम विश्व युद्ध से पूर्व कूटनीतिक संधियां की गई थी। इन संधियों का जन्म जनक बिस्मार्क को माना जाता है। इसी के तहत अठारह सौ बयासी ईस्वी में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी व इटली ने मिलकर ट्रिपल अलायंस का निर्माण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्दिक समझौता किन किन के मध्य हुआ था। तो हार्दिक समझौता किन किन के मध्य हुआ था? तो हार्दिक समझौता जो हुआ था यह समझौता हुआ था इंग्लैंड व फ्रांस के मध्य। तो तीन नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर है। उन्नीस सौ चार ईस्वी में इंग्लैंड व फ्रांस के मध्य हार्दिक समझौता हुआ। इसके तहत मोरक्को में फ्रांस के विशेष हित स्वीकार कर लिए तथा मिस्र पर इंग्लैंड का प्रभाव स्वीकार कर लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ था? तो इंग्लैंड जो प्रथम विश्व युद्ध में चार अगस्त उन्नीस सौ चौदह को शामिल हुआ था। जर्मनी द्वारा दो अगस्त को लक्जमबर्ग के तटस्थ भूमि पर अधिकार करने तथा बेल्जियम को बेल्जियम से बारह घंटे के भीतर अपने राज्य से जर्मन सेना को फ्रांस के विरुद्ध आक्रमण करने के लिए मार्ग देने की मांग करने पर ब्रिटेन ने चार अगस्त उन्नीस सौ चौदह को जर्मनी के बीच युद्ध की घोषणा की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें से असत्य कथन बताना है। पहला कि 6 अप्रैल 1917 को अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ था। तो 6 अप्रैल 1917 को अमेरिका जो प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ था, यह सत्य है। दूसरा 1917 में रूस में बोल्शेविक क्रांति होने के कारण रूस प्रथम विश्व युद्ध से अलग हो गया। तो 1917 में रूस में बोल्शेविक क्रांति होने के कारण रूस है जो प्रथम विश्व युद्ध से अलग हुआ था, यह भी सत्य है। तीसरा 23 अगस्त 1914 को जापान जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर प्रथम विश्व युद्ध में सम्मिलित हुआ था। तो 23 अगस्त 1914 को जापान जो है जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर प्रथम विश्व युद्ध में सम्मिलित हुआ था, यह भी सत्य है। चौथा है कि इटली ने 23 मई 1916 ईस्वी को मित्र राष्ट्रों की तरफ से प्रथम विश्व युद्ध में प्रवेश किया। तो इटली ने जो 23 अगस्त 1916 को मित्र राष्ट्रों की तरफ से प्रवेश किया था, यह बात गलत है। इटली ने जो 23 मई 1915 को प्रवेश किया था, ना कि 1916 को। तो चार नंबर ऑप्शन है जो इसका गलत है। इटली प्रारंभ में किसी भी तरफ से प्रथम विश्व युद्ध में शामिल नहीं हुआ था। प्रारंभ में इटली केंद्रीय सत्ताओं का मित्र था, लेकिन 26 अप्रैल 1915 की लंदन संधि, लंदन की गुप्त संधि जो इटली, फ्रांस, इंग्लैंड व रूस के द्वारा की गई थी, वह मित्र राष्ट्रों के ग्रुप में सम्मिलित हो गया। इटली ने 23 मई 1915 को ऑस्ट्रिया पर आक्रमण करते हुए प्रथम विश्व युद्ध में प्रवेश लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें भी बताना है कि कौन सा कथन है जो असत्य है। सबसे पहले है कि मोरक्को संकट के समाधान के लिए 1906 में अल्जेसिराज सम्मेलन बुलाया गया था। तो मोरक्को संकट के समाधान के लिए 1906 में अल्जेसिराज सम्मेलन बुलाया, यह सत्य है। दूसरा, अगाडिर संकट, एगाडिर संकट जो है फ्रांस और जर्मनी आमने सामने थे, यह भी सत्य है। तीसरा, सूडान के फसौदा कांड, सूडान के फसौदा कांड में जर्मनी व इंग्लैंड के बीच युद्ध का माहौल बना दिया था, तो यह बात है जो गलत है। चौथा है कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कुत्तों व कबूतरों ने संदेश वाहक के रूप में कार्य किया था। तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जो कुत्तों ने और कबूतरों ने संदेश वाहक के रूप में कार्य किया, तो यह भी सत्य है। तो तीन नंबर ऑप्शन है सत्य है जो इसका राइट आंसर होगा। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सार्जेंट स्टबी नामक कुत्ता अमेरिका की एक रेजिमेंट का शुभंकर था। फ्रांस में अमेरिकन आर्मी के अधीन अधीन चेर अमी नामक कबूतर ने भी संदेशवाहक के रूप में कार्य किया था। सूडान के फसौदा कांड में इंग्लैंड और फ्रांस के बीच युद्ध का माहौल बना था। तो सूडान का जो फसौदा कांड है, इसमें इंग्लैंड और फ्रांस के मध्य जो युद्ध का माहौल बना था, ना कि इंग्लैंड और जर्मनी के मध्य। तो इंग्लैंड और फ्रांस के मध्य फसौदा कांड में युद्ध का माहौल बना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सत्य कथन को अलग कीजिए। तो इसमें से बताना है कि सत्य कथन कौन कौन से हैं। सबसे पहला कथन है कि 28 जून 1914 को ऑस्ट्रिया के राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या गेवरिलो प्रिंसेप ने की थी। तो यह बात सत्य है। 28 जून 1917 को ऑस्ट्रिया के जो राजकुमार थे फर्डिनेंड की हत्या जो गेवरिलो प्रिंसेप ने की, यह बात सत्य है। दूसरा, ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा 28 जुलाई 1914 को की थी। तो ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के विरुद्ध युद्ध की जो घोषणा की थी यह 28 जुलाई 1914 को की थी, यह भी सत्य है। तीसरा है कि बाल्कन क्षेत्र के अल्बानिया राज्य ने प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी का साथ दिया था। तो बाल्कन क्षेत्र के जो अल्बानिया राज्य है, अल्बानिया ने जो जर्मनी का साथ नहीं दिया था, बल्कि बाल्कन क्षेत्र का जो बुल्गारिया राज्य था उसने जर्मनी का साथ दिया था। तो तीन नंबर जो गलत है। चौथा है कि कासाब्लांका घटना का संबंध प्रथम मोरक्को संकट से था। तो कासाब्लांका घटना का जो संबंध है जो प्रथम मोरक्को संकट से नहीं बल्कि द्वितीय मोरक्को संकट से था। तो चार नंबर भी गलत है। तो एक दो सही है और तीन चार गलत है। पाँचवें नंबर पर है कि लुसिटानिया जर्मन पनडुब्बी यू बाट द्वारा डुबोया गया एक ब्रिटिश यात्री जहाज था जिसमें 128 अमेरिकी यात्री मारे गए थे। तो यह बात भी सत्य है। तो एक दो और पांच है जो सही है और तीन और चार गलत है। तो एक दो और पांच, एक नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। प्रथम विश्व युद्ध में बाल्कन क्षेत्र के बुल्गारिया नामक राज्य ने जर्मनी का साथ दिया था। कासाब्लांका घटना का संबंध द्वितीय मोरक्को संकट से था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद हुए पेरिस शांति सम्मेलन में राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के सिद्धांत के अनुसार कितने नए देशों की स्थापना हुई थी? तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद हुए पेरिस शांति सम्मेलन में राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के सिद्धांत के अनुसार है जो आठ नए देशों की स्थापना हुई थी। कौन कौन से थे आठ? सब पेरिस शांति सम्मेलन के राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के सिद्धांत के अनुसार आठ नए राज्यों की स्थापना हुई, जिसमें Czechoslovakia, Yugoslavia, Hungary, Poland, Lithuania, Latvia, Estonia और फिनलैंड थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, यानी कि असुमेलित कौन सा है बताना है। सबसे पहला है कि जर्मनी के साथ वर्साय की संधि। तो जर्मनी के साथ जो वर्साय की संधि हुई थी यह 28 जून 1919 को हुई थी, यह बात बिल्कुल सत्य है। दूसरा नंबर पर है कि बुल्गारिया के साथ, बुल्गारिया के साथ न्यूली की संधि जो 27 नवंबर 1919 को हुई थी, यह भी सत्य है। ऑस्ट्रिया के साथ सेंट जर्मन की संधि जो 10 सितंबर 1919 की है, यह भी सत्य है। हंगरी के साथ लुसान की संधि, तो हंगरी के साथ जो लुसान की संधि हुई थी यह 4 दिसंबर 1919 को हुई थी, तो यह बात है जो गलत है, क्योंकि लुसान की जो संधि हुई थी यह तुर्की के साथ हुई थी। हंगरी के साथ है जो ट्रिएनो की संधि हुई थी जो 4 जून 1920 की हुई थी। तुर्की के साथ लुसान की संधि व सेरवे की संधि की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान एलाइड सुप्रीम वॉर काउंसिल की स्थापना किस देश में की गई थी? तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान एलाइड सुप्रीम वॉर काउंसिल की स्थापना जो की गई थी, यह की गई थी फ्रांस के अंदर। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान रूस के युद्ध के अलग अलग होने के बाद वर्साय में मित्र राष्ट्रों के एक केंद्रीय कमान एलाइड सुप्रीम वॉर काउंसिल की स्थापना 1917 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान battle of Caporetto battle of Caporetto अक्टूबर 1917 से नवंबर 1917 किन के मध्य लड़ा गया था? तो प्रथम विश्व के दौरान जो है बैटल ऑफ कपेरेटो जो इटली और धुरी राष्ट्रों के मध्य लड़ा गया था। यह इटालियन मोर्चे पर इटली व धुरी राष्ट्रों के बीच लड़ा गया था। इसमें धुरी राष्ट्र जो विजयी हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि युद्ध का उत्तरदायित्व पूरी तरह किसी एक राज्य पर नहीं डाला जा सकता। वास्तव में बेल्जियम को छोड़कर कोई राज्य पूरी तरह निर्दोष नहीं था। तो यह कथन किसका है? तो यह कथन किसने क्या कहा था कि युद्ध का उत्तरदायित्व तो पूरी तरह किसी एक राज्य पर नहीं डाला जा सकता। वास्तव में बेल्जियम को छोड़कर कोई राज्य पूरी तरह निर्दोष नहीं था। तो यह बात कही थी हरमन लुत्ज के द्वारा, एक नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन ने अपना चौदह सूत्री कार्यक्रम कब रखा था? तो अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन ने अपना चौदह सूत्री जो कार्यक्रम रखा था, यह रखा था 8 जनवरी 1918 ईस्वी को। अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन ने अमेरिका कांग्रेस के समक्ष भाषण देते हुए 8 जनवरी 1918 को एक चौदह सूत्री कार्यक्रम रखा। इसमें प्रथम सूत्र में गुप्त कूटनीति का त्याग करने व खुली संध्या करने की बात की गई थी तथा अंतिम सूत्र में राष्ट्रसंघ की स्थापना की चर्चा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 18 जनवरी 1919 को पेरिस शांति सम्मेलन के प्रथम अधिवेशन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो 18 जनवरी 1919 को पेरिस शांति सम्मेलन के प्रथम अधिवेशन का जो उद्घाटन है, यह किया गया था पोइनकारे के द्वारा। 18 फरवरी 1919 को प्रथम अधिवेशन का उद्घाटन फ्रांस के राष्ट्रपति पोइनकारे ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्र ट्रिपल एतांत एसोसिएट पावर्स में शामिल नहीं था? तो कौन सा राष्ट्र है जो ट्रिपल एतांत में शामिल नहीं था? तो यूनान, सर्बिया और रोमानिया, ये तीनों जो ट्रिपल एतांत में शामिल थे, लेकिन तुर्की जो ट्रिपल एतांत में शामिल नहीं था। प्रथम विश्व युद्ध के समय दो गुट थे, एक मित्र राष्ट्र जिसे ट्रिपल एतांत कहा गया, जिसमें England, France, Japan, Italy, America, Serbia, पुर्तगाल, यूनान, साइबेरिया, रोमानिया और ब्राजील सहित 32 राष्ट्र इसमें शामिल थे। वहीं दूसरा जो गुट था वह था केंद्रीय शक्तियां, जिसे ट्रिपल अलायंस या धुरी राष्ट्र कहा गया। इसमें चार राष्ट्र शामिल थे, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, बल्गेरिया और तुर्की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध के कारण निम्नलिखित में से कौन से राजवंश समाप्त हो गए थे? तो प्रथम विश्व युद्ध के कारण जो है कौन कौन से राजवंश है जो समाप्त हो गए थे? तो ऑस्ट्रिया का हेप्सबर्ग जो राजवंश समाप्त हो गया था, जर्मनी का होहेन जोलर्न राजवंश भी समाप्त हो गया था, रूस का रोमानो रोमानोव राजवंश भी समाप्त हो गया और तुर्की का जो ओटोमन साम्राज्य है यह भी समाप्त हो गया। तो प्रथम विश्व युद्ध के कारण ये चारों ये जो राजवंश समाप्त हो गए थे, तो एक, दो, तीन और चार, चारों ऑप्शन इसके राइट है। प्रथम विश्व युद्ध में उपयुक्त सभी राजवंश समाप्त हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में असत्य है? तो दूसरे विश्व युद्ध के संबंध में कौन सा कथन है जो असत्य है? सबसे पहला कथन है कि इस युद्ध में सर्वाधिक संख्या में लोग रूस में मारे गए थे। तो दूसरे विश्व युद्ध में सर्वाधिक संख्या में लोग जो रूस में मारे गए थे, ये सत्य है। दूसरा कथन है कि 8 दिसंबर 1941 में संयुक्त राज्य अमेरिका मित्र देशों के पक्ष में शामिल हो गया। तो 8 दिसंबर 1941 को संयुक्त राज्य अमेरिका जो मित्र देशों के पक्ष में शामिल हो गया, यह भी सत्य है। तीसरा, प्रोफेसर फे ने द्वितीय विश्व युद्ध को प्रतिशोधात्मक युद्ध की संज्ञा दी थी। तो द्वितीय विश्व युद्ध को जो प्रतिशोधात्मक युद्ध की जो संज्ञा दी थी यह प्रोफेसर फे ने नहीं बल्कि फाल्स महोदय ने दी थी। तो फाल्स महोदय के द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध को प्रतिशोधात्मक युद्ध की संज्ञा दी गई थी। तो तीन नंबर जो गलत है। और चौथा, जून 1941 में सोवियत रूस मित्र देशों के पक्ष में शामिल हो गया था। तो जून 1941 में जो सोवियत रूस है यह मित्र देशों के पक्ष में शामिल हुआ था, यह भी सत्य है। तो तीन नंबर जो है सत्य है, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 17 जुलाई 1936 से 29 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस तक स्पेन के गृह युद्ध में किस महाशक्ति ने हस्तक्षेप नहीं किया था? तो 17 जुलाई 1936 से लेकर उनतीस जुलाई उनतीस मार्च उन्नीस सौ उनचालीस तक स्पेन के गृह युद्ध में कौन सी महाशक्ति ने हस्तक्षेप नहीं किया था? तो इंग्लैंड ने। इटली, जर्मनी, पुर्तगाल के अधिनायक सालाजार ने फांसीवादी नेता जनरल फ्रांसिस फ्रैंको की सहायता की। सोवियत संघ व मैक्सिको ने जनरल फ्रांसिस फ्रैंको के विरोधी गुट की मदद की थी। फ्रांस व इंग्लैंड ने किसी को भी किसी भी प्रकार से की सहायता नहीं दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निशस्त्रीकरण के लिए आयोजित किए गए वॉशिंगटन सम्मेलन जो नवंबर 1921 से फरवरी 1922 तक का था, के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? तो निशस्त्रीकरण के लिए जो आयोजित सम्मेलन आयोजित हुआ था वॉशिंगटन सम्मेलन जो नवंबर 1921 से लेकर फरवरी 1922 तक था, उसके संदर्भ में कौन सा कथन है जो असत्य है? सबसे पहला कथन है कि इस सम्मेलन की अध्यक्षता अमेरिका के विदेश मंत्री ह्यूजेस ने की थी। तो इस सम्मेलन की जो अध्यक्षता अमेरिका के विदेश मंत्री ह्यूजेस ने की थी, यह बात सत्य है। दूसरा कि इस सम्मेलन में चीन और चीन पर ब्रिटेन और अमेरिका का नियंत्रण स्थापित किया गया। तो इस सम्मेलन में चीन पर जो ब्रिटेन और अमेरिका का नियंत्रण स्थापित किया गया, यह बात है जो इसमें गलत है। तीसरे नंबर पर है कि इस सम्मेलन में बड़े जहाज के मामले में अमेरिका, ब्रिटेन, जापान, फ्रांस और इटली ने के मध्य क्रमशः पांच पांच रुपए, पांच रुपए, पांच रुपए, फिर तीन रुपए, अमेरिका के पांच रुपए, ब्रिटेन पर पांच रुपए, जापान पर तीन रुपए, फ्रांस पर एक पॉइंट छह सात रुपए, इटली पर भी एक पॉइंट छह सात रुपए निर्धारित किए थे। तो यह भी सत्य है। और चौथा है कि इस सम्मेलन में नौ देशों ने भाग लिया था। तो इस वॉशिंगटन सम्मेलन में जो कुल नौ देशों ने भाग लिया था, तो यह बात भी इसमें सत्य है। इस सम्मेलन की तृतीय उन्मुक्त द्वारा संधि के अनुसार संधि में शामिल होने वाले सभी नौ देशों ने चीन की स्वतंत्रता, अखंडता का सम्मान करने तथा चीन की स्थिति का लाभ उठाकर उससे कोई भी विशेष अधिकार या सुविधा न प्राप्त करने का आश्वासन दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रिटेन ने सर्वप्रथम अपनी तुष्टिकरण नीति का प्रयोग किस मामले में किया था? तो ब्रिटेन ने जो सर्वप्रथम अपनी तुष्टिकरण नीति का जो प्रयोग किया था, यह किया था जापान द्वारा मंचूरिया पर आक्रमण के मामले में। तीन नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर है। दो विश्व युद्धों के मध्य विदेश नीति के संदर्भ में ब्रिटेन द्वारा अपनाई गई नीति को तुष्टिकरण अथवा प्रसाधन की नीति कहा जाता है। इस दौरान इंग्लैंड का उद्देश्य जर्मनी, जापान और इटली जैसे असंतुष्ट राष्ट्रों की मांगों को पूरा करते हुए संतुष्ट रखकर विश्व शांति बनाए रखना, जिससे युद्ध की ज्वाला को रोका जा सके और शांति बनी रहे। इस नीति का इंग्लैंड ने सर्वप्रथम प्रयोग जापान के मंचूरिया पर आक्रमण आक्रमण के समय किया था। जापान ने मंचूरिया पर अधिकार 1931 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा है जो असत्य है? तो इसमें से बताना है कि कौन सा कथन है जो असत्य कथन है। सबसे पहला कथन है कि द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को जर्मनी द्वारा पोलैंड पर आक्रमण से हुई थी। तो द्वितीय विश्व युद्ध की जो शुरुआत है, यह शुरुआत यह शुरुआत जो 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को जर्मनी के द्वारा पोलैंड पर आक्रमण से हुई थी, यह सत्य है। दूसरा, फ्रांस और ब्रिटेन ने 3 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की थी। तो फ्रांस और ब्रिटेन ने 3 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की, यह भी सत्य है। तीसरा कि हिटलर ने डेनमार्क में क्विंगजलिंग के नेतृत्व में एक कठपुतली सरकार की स्थापना की थी। तो हिटलर ने जो डेनमार्क में क्विंगजलिंग के नेतृत्व में एक कठपुतली सरकार की स्थापना की थी, यह बात है जो गलत है। और चौथा कि आयरलैंड द्वितीय विश्व युद्ध में तटस्थ बना रहा था। तो आयरलैंड जो द्वितीय विश्व युद्ध में तटस्थ बना रहा था, यह बात बिल्कुल सत्य है। तो तीन नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। अप्रैल 1940 में हिटलर ने बिना पूर्व सूचना के डेनमार्क और नॉर्वे के तटस्थ राज्यों पर आक्रमण कर दिया। डेनमार्क पर एक ही दिन में अधिकार कर लिया। इसके बाद नॉर्वे के एक देशद्रोही क्विंजलिंग को अपनी तरफ मिला लिया। एक माह के संघर्ष के बाद नॉर्वे का राजा हांको इंग्लैंड भाग गया और हिटलर ने नॉर्वे पर अधिकार कर क्विंजलिंग के नेतृत्व में एक कठपुतली सरकार का निर्माण किया था। कठपुतली सरकार स्थापना की थी। तो क्विंजलिंग के नेतृत्व में जो कठपुतली सरकार स्थापित की थी यह की थी नॉर्वे के अंदर, ना कि डेनमार्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चैम्बरलेन ने अपने पद से त्यागपत्र कब दिया? तो चैम्बरलेन ने जो अपने पद से त्यागपत्र दिया था 10 मई 1940 ईस्वी को। चैम्बरलेन ने 10 मई 1940 को अपने पद से त्यागपत्र दे दिया। उसके स्थान पर विंस्टन चर्चिल के प्रधानमंत्रित्व में एक सम्मिलित मंत्रिमंडल का निर्माण किया गया, जिसमें क्लीमेंट एटली को उप प्रधानमंत्री बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध में चार्ल्स डिगाल के नेतृत्व में स्वतंत्र फ्रांस सरकार का गठन किस देश में किया गया? तो द्वितीय विश्व युद्ध में चार्ल्स डिगाल के नेतृत्व में स्वतंत्र फ्रांस सरकार का गठन है जो किस देश में किया गया था? तो यह किया गया था इंग्लैंड के अंदर। जर्मनी के आक्रमण के बाद चार्ल्स डिगाल इंग्लैंड चला गया, जहां पर उसने इंग्लैंड की सहायता से स्वतंत्र फ्रांस सरकार का गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय ऑपरेशन मार्केट गार्डन, द्वितीय विश्व युद्ध के समय जो ऑपरेशन मार्केट गार्डन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था इंग्लैंड के द्वारा। नीदरलैंड और जर्मनी में लड़े गए मित्र राष्ट्रों के इस असफल संयुक्त सैन्य अभियान के नेतृत्व इंग्लैंड के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? तो इसमें से कौन सा कथन असत्य कथन है? सबसे पहला है कि सबसे पहला है ऑपरेशन डायनामो। ऑपरेशन डायनामो द्वारा इंग्लैंड ने फ्रांस के जर्मन सेना से घिरे हुए अपने सैनिकों को बाहर निकाला था। तो इंग्लैंड ने फ्रांस में जर्मन सेना से घिरे हुए अपने सैनिकों को बाहर निकालने के लिए ऑपरेशन डायनामो चलाया था, यह सत्य है। दूसरा, जर्मनी ने रूस में 24 जून 1941 को ऑपरेशन बारबरोसा को अंजाम दिया था, तो यह भी सत्य है। तीसरे नंबर पर है कि 1942 में महान गठबंधन ग्रेट अलायंस का गठन साम्यवाद के विरोध में किया गया था। तो 1922 में जो ग्रेट अलायंस का गठन साम्यवाद के विरोध में किया था, यह बात गलत है। चौथा कि हिटलर द्वारा इंग्लैंड पर आक्रमण के लिए ऑपरेशन सी लॉयन बनाया गया था। तो हिटलर के द्वारा इंग्लैंड पर आक्रमण के लिए ऑपरेशन सी लॉयन बनाया गया, यह भी सत्य है। तो तीन नंबर ऑप्शन जो है सत्य है, इसका राइट आंसर होगा। 1942 में सोवियत संघ इंग्लैंड व अमेरिका के बीच हुआ फांसीवाद विरोधी गठबंधन, जिसे ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने महान गठबंधन का नाम दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरोप में द्वितीय विश्व युद्ध का अंत कब हुआ था? तो यूरोप में द्वितीय विश्व युद्ध का जो अंत हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध की जो समाप्ति हुई थी, यह हुई थी 8 मई 1945 ईस्वी को। 7 मई को जर्मन नौसेना अध्यक्ष कार्ल डोनित्ज़ ने संपूर्ण सेना सहित अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और सोवियत संघ के प्रतिनिधियों के सामने बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया। 8 मई 1945 का दिन यूरोप में विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन यूरोप में युद्ध बंद हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the second world war, the second world war पुस्तक किसकी है? तो the second world war नामक जो पुस्तक है, यह पुस्तक है विंस्टन चर्चिल की। The origin of world war यह एस बी के की है। इसके अलावा the origin of the second world war, तो the the origin of world war जो एस बी के की पुस्तक है, और the origin of the second world war है जो ए वी जे टेलर की है, और the second world war है जो विंस्टन चर्चिल की पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय जर्मनी ने रूस पर आक्रमण कब किया था? तो दूसरे विश्व युद्ध के समय जर्मनी ने रूस पर जो आक्रमण किया था यह किया था 22 जून 1941 को। हिटलर ने रूस पर रूस पर जर्मन विरोधी प्रचार करने तथा जर्मन सीमा पर अपनी सेना एकत्र करने का दोष लगाकर 22 जून 1941 को आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से असत्य कथन बताए। तो इसमें भी हमें असत्य कथन बताना है। पहला कि मित्र राष्ट्रों ने जर्मनी के विरुद्ध फ्रांस में दूसरा मोर्चा देरी से खोला क्योंकि वे रूस की शक्ति को कम करना चाहते थे। तो यह बात सत्य है। मित्र राष्ट्रों ने जो जर्मनी के विरुद्ध फ्रांस में दूसरा मोर्चा देरी से खोला था क्योंकि वे रूस की शक्ति को जो कम करना चाहते थे। दूसरे नंबर पर है कि ऑपरेशन टॉर्च के द्वारा मित्र राष्ट्रों की सेनाएँ फ्रांस में उतारी गई। तो मित्र राष्ट्रों की जो सेनाएँ ऑपरेशन टॉर्च के द्वारा फ्रांस में नहीं उतारी गई थी बल्कि यह अफ्रीका में उतारी गई थी। तो फ्रांस में नहीं अफ्रीका में उतारी थी, इसलिए दो नंबर है जो गलत है। तीसरा है कि 6 जून 1944 को मित्र राष्ट्रों ने फ्रांस के फ्रांस में जर्मनी के विरुद्ध दूसरा मोर्चा खोला था। तो 6 जून 1944 को मित्र राष्ट्रों ने फ्रांस में जर्मनी के विरुद्ध दूसरा मोर्चा खोला, यह भी सत्य है। और चौथा ऑप्शन है कि मित्र राष्ट्रों के द्वारा मित्र राष्ट्रों के द्वारा जर्मनी के विरुद्ध फ्रांस में दूसरा मोर्चा खोलने का निर्णय तेहरान ने 1943 में लिया गया था। तो यह बात भी सत्य है। तो दो नंबर जो है सत्य है, इसका राइट आंसर है। ऑपरेशन टॉर्च, ऑपरेशन टॉर्च जो 8 नवंबर 1942 को आइजनहोवर के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था, जब मित्र देशों की सेनाएँ अफ्रीका के उत्तरी तट पर मोरक्को व अल्जीरिया में उतारी गई थी। 6 जून 1944 को मित्र राष्ट्रों ने फ्रांस में जर्मनी के विरुद्ध दूसरा मोर्चा खोला तो मित्र राष्ट्रों की सेनाएँ ऑपरेशन ओवरलोड द्वारा फ्रांस में उतारी गई थी। तो फ्रांस में जो सेनाएँ उतारी वह ऑपरेशन ओवरलोड के द्वारा उतारी गई थी। इसे डी डे के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय वल्ज की लड़ाई किस किस देश में हुई थी? तो दूसरे विश्व युद्ध के दौरान जो वल्ज की जो लड़ाई हुई थी, वल्ज की लड़ाई यह हुई थी बेल्जियम के अंदर। तो बेल्जियम में जो वल्ज की लड़ाई हुई थी। जर्मनी ने आखिरी बार प्रत्याक्रमण बेल्जियम के आर्डेनिस क्षेत्र में दिसंबर 1944 में किया था। यहाँ बल्ज की लड़ाई में जर्मनी को हार का सामना करना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में फोनी वॉर किसे कहा गया है? तो द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में फोनी वॉर जो है यह युद्ध से पहले पांच महीने जर्मनी के विरुद्ध कोई भी बड़ा आक्रमण नहीं किया गया, जिसे कुछ छुटपुट लड़ाई हुई थी जिसे फोनी वॉर कहा गया था। तो दो नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर है। तीन सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस, तीन सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को फ्रांस और इंग्लैंड द्वारा जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा के बावजूद लगभग सात महीने तक छोटी मोटी नौसैनिक झड़पों के अतिरिक्त कोई वास्तविक लड़ाई नहीं हुई थी। इसलिए सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस से अप्रैल 1940 तक के युद्ध को नकली युद्ध, कृत्रिम युद्ध या फोनी वॉर कहा जाता है। जर्मन इतिहास में यह बैठा हुआ युद्ध या सिटिंग वॉर तो अमेरिका मीडिया में छद्म युद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। चैम्बरलेन ने इस अवधि को, अवधि के युद्ध को ट्वाइलाइट वार कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंग्लैंड और फ्रांस के युद्ध को अपमान में, इंग्लैंड और फ्रांस को युद्ध और अपमान में से किसी एक को चुनना था। उन्होंने अपमान को चुनना, किंतु वे युद्ध से भी नहीं बच सके। यह कथन किसका है? तो यह बात किसने कही थी कि इंग्लैंड और फ्रांस जो है युद्ध और अपमान में से किसी एक को चुनना था, उन्होंने अपमान को चुना था, किंतु वे युद्ध से भी नहीं बच सके। तो यह कथन है चर्चिल का। उपयुक्त कथन चर्चिल ने म्यूनिख समझौते के संदर्भ में कहा था। 27 सितंबर 1938 को म्यूनिख समझौता हुआ। इसमें जर्मनी, ब्रिटेन, फ्रांस और इटली ने भाग लिया था। इस समझौते में चेकोस्लोवाकिया का अंग भंग कर दिया गया। इस समझौते के बाद म्यूनिख से लौटकर चैम्बरलेन ने कहा था कि मैं सम्मान सहित शांति लेकर आया हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्र संघ का उद्घाटन, राष्ट्र संघ का उद्घाटन 10 जनवरी 1920 को हुआ था। इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो राष्ट्र संघ का जो उद्घाटन 10 जनवरी 1920 का हुआ था, तो इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका उद्घाटन किया था पोयंकारे के द्वारा। पोयंकारे के द्वारा जो राष्ट्र संघ का उद्घाटन 10 जनवरी 1920 को किया गया था। राष्ट्र संघ का उद्घाटन 10 जनवरी 1920 को वर्साय की संधि लागू होने के साथ फ्रांस के राष्ट्रपति पाइंकारे ने किया था। राष्ट्र संघ का उद्घाटन करते हुए फ्रांसीसी राष्ट्रपति पाइंकारे ने कहा था कि आपके हाथों में विश्व का भविष्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इथोपिया पर आक्रमण राष्ट्र संघ की क्षमता की अग्नि परीक्षा थी। इथोपिया पर जो आक्रमण है यह राष्ट्र संघ की क्षमता की अग्नि परीक्षा थी, जिससे में वह पूरी तरह असफल रहा। यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? तो यह कथन है रेमजे मयोर का। रेमजे मयोर ने कहा था कि इथोपिया पर जो आक्रमण है यह राष्ट्र संघ की क्षमता की अग्नि परीक्षा थी, जिसमें वह पूरी तरह से असफल हुआ। अठारह सौ छियानवे में एडोवा के युद्ध में अबिसीनिया ने इटली पर इटली को पराजित किया और उसे हार का बदला लेने तथा साम्राज्यवादी विस्तार की आकांक्षा आकांक्षा से प्रभावित होकर हिटलर ने इथोपिया पर आक्रमण किया। राष्ट्रसंघ की साधारण सभा में अनुच्छेद 16 के अंतर्गत इटली पर आर्थिक प्रतिबंध लगाए, लेकिन वह निष्प्रभावी रहे। ब्रिटेन के विदेश मंत्री सैमुअल होर तथा फ्रांस के विदेश मंत्री लावाल ने समझौता कर इस मुद्दे पर शांत रहने का फैसला किया। 5 मई 1936 को इटली में इथियोपिया की राजधानी अदीस अबाबा पर अधिकार कर लिया गया और यहाँ का सम्राट हेल सिलासी राष्ट्रसंघ की नपुंसकता पर आंसू बहाता हुआ इंग्लैंड भाग गया भाग गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रसंघ के बारे में असत्य कथन बताए। तो राष्ट्रसंघ के बारे में असत्य कथन पूछा है। पहला कि राष्ट्रसंघ का प्रारूप पेरिस सम्मेलन 1919 में प्रस्तुत किया गया था। तो राष्ट्रसंघ का जो प्रारूप है यह पेरिस सम्मेलन 1919 में प्रस्तुत किया गया था, यह सत्य है। दूसरा, इसकी स्थापना 10 जनवरी 1920 को की गई थी। तो राष्ट्रसंघ की जो स्थापना यह 10 जनवरी 1920 को की गई थी, यह भी सत्य है। तीसरा, राष्ट्रसंघ को 18 अप्रैल 1946 को खत्म किया गया। तो राष्ट्रसंघ को जो 18 अप्रैल 1946 को खत्म किया गया था, यह बात भी सत्य है। चौथा है कि राष्ट्रसंघ के प्रथम महासचिव जोसेफ एवनोल व अंतिम महासचिव जेम्स एरिक ड्रमंड थे। तो यह बात है जो गलत है। राष्ट्रसंघ के प्रथम महासचिव जो जेम्स एरिक ड्रम थे, वह अंतिम महासचिव जोसेफ एवनाल थे। तो इसके अंदर उल्टा दे रखा है, प्रथम महासचिव जोसेफ एवनोल बता रखा है जो इसके अंतिम महासचिव थे, और अंतिम महासचिव जेम्स एरिक ड्रमंड बता रखा है जो ये इसके प्रथम महासचिव थे। तो चार नंबर ऑप्शन है सत्य, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जापान ने राष्ट्रसंघ की सदस्यता से त्याग पत्र कब दिया था? तो जापान ने जो राष्ट्रसंघ की सदस्यता से त्याग पत्र दिया था, यह दिया था 1933 ईस्वी के अंदर। 1931 में जापान ने चीन पर रेल संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का आरोप लगाकर चीन के मंचूरिया पर आक्रमण कर दिया। राष्ट्रसंघ का सदस्य होने के कारण चीन ने इस विवाद को राष्ट्रसंघ के समक्ष ले गया। राष्ट्रसंघ ने इसके लिए लॉर्ड लिटन के नेतृत्व में एक आयोग गठित किया और इस रिपोर्ट में मंचूरिया में चीनी प्रभुसत्ता के अंतर्गत स्वायत्त शासन स्थापित करने पर बोल दिया गया। लिटन लिटन आयोग के निर्णय को न मानते हुए जापान ने 20 मार्च 1931 को राष्ट्रसंघ की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1923 में किस देश ने मेमल बंदरगाह पर अधिकार कर लिया था? तो 1923 के अंदर कौन से देश ने जो मेमल बंदरगाह पर अधिकार किया था? तो यह किया था लिथुआनिया ने। मेमल बंदरगाह भी काफी विवादास्पद रहा था। पहले इसे संयुक्त राष्ट्र संघ के संरक्षण में रखा गया धारा 22 के तहत, फिर 1923 में लिथुआनिया ने इस पर अधिकार कर लिया, फिर उन्नीस सौ उनचालीस में मेमल बंदरगाह पर जर्मनी ने अधिकार कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रसंघ का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो राष्ट्रसंघ का प्रथम अधिवेशन है जो जेनेवा के अंदर हुआ था। 1 नवंबर 1920 को राष्ट्रसंघ का मुख्यालय लंदन लंदन से जेनेवा स्थानांतरित कर दिया गया, जहां 15 नवंबर 1920 को इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैंडेट प्रणाली का सुझाव देने वाला निम्नलिखित में से कौन था? तो मैंडेट प्रणाली का जो सुझाव दिया था यह दिया था स्मट्स के द्वारा। स्मट्स ये मैंडेट प्रणाली का सुझाव देने वाला था। राष्ट्रसंघ की धारा 32 के तहत यह व्यवस्था की गई थी कि इसके अंतर्गत तीन समूहों का वर्गीकरण किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रसंघ ने अपने चार्टर में चार स्वतंत्रताओं की घोषणा की थी, निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो राष्ट्रसंघ ने अपने चार्टर के अंदर जो चार स्वतंत्रताओं की घोषणा की थी, तो इनमें से कौन कौन सी वो घोषणाएं थी? तो भय से मुक्ति, अभाव से मुक्ति और उपासना यानी धर्म की स्वतंत्रता। तो ये तीनों ये जो घोषणाएं जो राष्ट्रसंघ के चार्टर में की गई थी, तो उपयुक्त सभी चार नंबर ऑप्शन। राष्ट्रसंघ ने अटलांटिक चार्टर में 6 जून 1941 को चार स्वतंत्रता की घोषणा की थी, जो निम्नलिखित थी: भय से मुक्ति, अभाव से मुक्ति, उपासना यानी धर्म की स्वतंत्रता और विचार की अभिव्यक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम भारतीय कौन थे जिन्हें 1970 में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का अध्यक्ष बनाया गया? तो 1970 में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का अध्यक्ष बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो वो थे बीसी त्रिवेदी। बीसी त्रिवेदी प्रथम भारतीय थे जिन्हें 1970 में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का अध्यक्ष बनाया गया। राजकुमारी अमृत कौर विश्व स्वास्थ्य संगठन के अध्यक्ष रही। विजयलक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा के आठवें अधिवेशन के लिए चुनी गई थी। बेनेगल नरसिंह राव अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले प्रथम भारतीय थे। तो वेनेगल नरसिंह राव जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले प्रथम भारतीय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डम्बर्टन ओक्स सम्मेलन की वीटो की समस्याओं को दूर करने के लिए किस सम्मेलन का आयोजन किया गया था? तो याल्टा सम्मेलन।
स्टालिन, चर्चिल और रूजवेल्ट ने 4 से 11 फरवरी 1945 को याल्टा सम्मेलन का आयोजन किया। इस सम्मेलन में अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस, रूस और चीन को सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता देने की बातें की गई तथा संयुक्त राष्ट्र संघ की निषेधाधिकार समस्या का समाधान भी सम्मेलन में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता त्यागने वाला एकमात्र देश कौन सा था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता त्यागने वाला जो एकमात्र देश था वह था इंडोनेशिया। इंडोनेशिया ने 1965 में संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता से त्याग पत्र दिया था, हालांकि अगले ही वर्ष वह वापस शामिल हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन संबंधी तेहरान सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? तो तेहरान जो सम्मेलन है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन से संबंधित इस सम्मेलन का जो आयोजन हुआ था यह आयोजन हुआ था 1943 के अंदर, दो नंबर ऑप्शन। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ईरान की राजधानी तेहरान में 28 नवंबर 1941 से 1 दिसंबर 1943 के मध्य पहली बार स्टालिन, चर्चिल और रूजवेल्ट मिले थे और यह पहला सम्मेलन था जिसमें तीन बड़े राष्ट्रों के शासनाध्यक्षों ने भाग लिया था। वहां हिटलर का एक जासूस इनको उड़ाने की योजना में था, लेकिन वह कामयाब नहीं हो पाया। चर्चिल इसके बाद यहाँ से वॉशिंगटन अमेरिका पहुंचे और होटल में रूजवेल्ट से मिले। उन दोनों की मुलाकात के बाद रूजवेल्ट के मन में संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन के विचार आया। इससे पूर्व वुड्रो विल्सन ने राष्ट्र संघ की स्थापना की थी, लेकिन अमेरिका इसका सदस्य नहीं बना। हालांकि रूजवेल्ट पोलियो बीमारी से ग्रस्त थे, लेकिन इस बात को भूलकर वह उत्साहित होकर व्हील चेयर व्हील चेयर पर ही चर्चिल के कमरे की तरफ भागा, जहां चर्चिल नहा रहा था और शीशे में उनकी नंगी स्थूलकाया साफ नजर आ रही थी। चर्चिल तौलिया लपेटकर बाहर आया और सिंगार सिगार मुंह में दबाते हुए कहा, अब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के पास अमेरिका के राष्ट्रपति से छुपाने के लिए कुछ नहीं बचा। और इसके पश्चात 25 अप्रैल से 26 जून 1941 को सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन हुआ, जिसमें संयुक्त राष्ट्र के चार्टर को अंतिम रूप दे दिया गया और इक्यावन संस्थापक सदस्यों के साथ वह संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के रूप में अस्तित्व में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में कितने वर्ष सदस्यों की संख्या बढ़ाकर पंद्रह हो गई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में किस वर्ष सदस्यों की संख्या बढ़ाकर पंद्रह हो गई थी? तो यह सदस्य संख्या जो पंद्रह हुई थी यह हुई थी उन्नीस सौ छियासठ के अंदर। एक जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को सुरक्षा परिषद के सदस्यों की संख्या बढ़ाकर पंद्रह हो गई और इसमें पांच स्थायी तथा दस अस्थायी है। पांच स्थायी देशों में अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन शामिल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम बैठक कहाँ हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की जो प्रथम बैठक हुई थी यह हुई थी लंदन के अंदर। संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम बैठक 10 जनवरी 1946 को लंदन के वेस्टमिंस्टर हॉल में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिटन आयोग का संबंध था। तो लिटन आयोग का जो संबंध था यह संबंध था जापान के मंचूरिया पर अधिकार से। दो नंबर ऑप्शन। 18 सितंबर 1931 को 18 सितंबर 1931 को जापान ने मंचूरिया पर आक्रमण कर दिया और चीन के एक भूतपूर्व सम्राट के नेतृत्व में मंचुकाओ नामक कठपुतली सरकार की स्थापना की। चीन की अपील पर राष्ट्र संघ द्वारा इस मामले में लॉर्ड लिटन की अध्यक्षता में इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका, इटली और ब्रिटेन के प्रतिनिधियों का एक आयोग मंचूरिया भेजा, लेकिन जापान ने सेना हटाने से इनकार कर दिया और 1933 को अपने आप को राष्ट्र संघ से अलग कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की किस धारा के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को सुलझाने तथा मानव कल्याण से संबंधित अनेक कार्य श्रमिक कल्याण, बाल कल्याण, स्त्री उत्थान तथा दास प्रथा का उन्मूलन करने का फैसला लिया गया? तो राष्ट्र संघ की किस धारा के अंतर्गत है जो अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को सुलझाने, मानव कल्याण से संबंधित अनेक कार्य, श्रमिक कल्याण, बाल कल्याण, स्त्री उत्थान तथा दास प्रथा का उन्मूलन आदि करने का फैसला लिया था? तो यह लिया था धारा नंबर तेईस के तहत। धारा उन्नीस धारा उन्नीस जो है ये पेरिस शांति सम्मेलन की संधियों को संशोधित करने की व्यवस्था की गई। धारा बीस में इसमें यह व्यवस्था की गई कि उन सभी संधियों उन सभी संधियों को रद्द घोषित कर दिया जाए जो राष्ट्र संघ के समझौते से मेल नहीं खाती है। धारा 21 में इसमें यह व्यवस्था की गई कि राष्ट्र संघ समझौते से मुनरो सिद्धांत की वैधता प्रभावित नहीं होगी। धारा 22 इसके अंतर्गत मैंडेट प्रणाली की व्यवस्था की गई थी। धारा 23 इसके अंतर्गत श्रमिक कल्याण, बाल कल्याण, स्त्री उत्थान, दास प्रथा का उन्मूलन आदि पर नियंत्रण करने का फैसला किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्र संघ का सदस्य बनने वाला अंतिम देश कौन था? तो राष्ट्र संघ का सदस्य बनने वाला जो अंतिम देश था वह था मिस्र। मिस्र ने उन्नीस सौ सैंतीस में राष्ट्र संघ का सदस्य बना बनने वाला अंतिम देश था। कोस्टारिका ने 16 दिसंबर 1920 को राष्ट्र संघ के सदस्य के रूप में सदस्य छोड़ने का नोटिस भेज दिया, क्योंकि राष्ट्र संघ की सदस्यता के कारण उसे यूनाइटेड स्टेट के प्रभुत्व के विरुद्ध संरक्षण मिलता था और उसकी मात्रा उसकी मात्रा उसे निराशा हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा असुमेलित है? तो यहाँ पर कुछ पुस्तकों के नाम और उनके लेखकों के नाम दे रखे हैं। तो the second world war, the second world war जो है विंस्टन चर्चिल की रचना है। The world since, the world since है जो डब्ल्यू सी लैंगसम के द्वारा लिखी गई थी। तीसरे नंबर पर है the origins of the second world war. तो the origins of the second world war है जो एजीपी टेलर के द्वारा लिखी गई, यह भी सत्य है। चौथा ए मोमेंट ऑफ वॉर, तो ए मोमेंट ऑफ वॉर है जो ए सी ए बी के की नहीं, एस बी के की नहीं बल्कि लोरी ली की रचना है। तो चार नंबर है जो इसका असत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान फ्रांस ने जर्मनी की सीमा पर भूमिगत के लिए बंदी की थी, उसे क्या नाम दिया गया? तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान फ्रांस ने जर्मनी की सीमा पर भूमिगत के लिए बंदी की थी, उसे क्या नाम दिया? तो उसे मैजिनो लाइन नाम दिया था। द्वितीय विश्व युद्ध से पूर्व जर्मनी में हुई प्रमुख घटनाएं, प्रमुख घटनाओं में मैजिनो लाइन, में मैजिनो लाइन जो फ्रांस के द्वारा जर्मनी के आक्रमण से सुरक्षा के लिए बेल्जियम तक जो सुरक्षा दीवार बनाई गई थी उसे मैजिनो लाइन कहा गया। सीजफ्रेड लाइन, सीजफ्रेड लाइन है जो जर्मनी के द्वारा फ्रांस के, फ्रांस से संभावित आक्रमण की सुरक्षा के लिए जो सुरक्षा दीवार बनाई गई थी। आंसलूस, आंसलूस है जो जर्मनी के द्वारा ऑस्ट्रिया को अपने साम्राज्य में मिलाने की नीति थी, जो 1938 में ऑस्ट्रिया का विलय हुआ। ग्लेक्स होल्टुंग, ग्लेस होल्टुंग जो हिटलर के द्वारा राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक जीवन को नाजी सिद्धांतों के अनुरूप बनाने की प्रक्रिया थी। और ड्रोंग नोक ओस्टोन, ड्रोंग नोक ओस्टोन है जो हिटलर के द्वारा रूस की ओर बढ़ने की नीति, जिसे पूर्व की ओर आगे बढ़ो की नीति के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 26 जून 1945 को किस शहर में संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर 50 देशों ने हस्ताक्षर किए थे? तो 26 जून 1945 को किस शहर में संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर 50 देशों ने हस्ताक्षर किए थे? तो यह किए थे सैन फ्रांसिस्को ने। संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर को अंतिम रूप देने के लिए अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में 25 अप्रैल से 26 जून 1945 तक एक सम्मेलन हुआ। इस सम्मेलन में 26 जून 1945 को चार्टर पर 50 देशों ने हस्ताक्षर किए। बाद में 15 अक्टूबर 1945 को पोलैंड के चार्टर पर हस्ताक्षर करने के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्यों की संख्या इक्यावन हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र लिथुआनिया तथा पोलैंड के मध्य विवाद का कारण बना था? तो निम्न में से कौन सा जो क्षेत्र है यह लिथुआनिया तथा पोलैंड के मध्य विवाद का कारण बना था? तो यह बना था विल्ना। प्रमुख विवाद, प्रमुख विवादों की अगर बात की जाए तो ओलैंड विवाद, ओलैंड विवाद जो फिनलैंड और स्वीडन के मध्य हुआ था। साइलेशिया विवाद जो पोलैंड तथा जर्मनी के मध्य हुआ था। विल्ना विवाद जो लिथुआनिया तथा पोलैंड के मध्य हुआ था। और चाको विवाद जो पराग्वे तथा बोलीविया के मध्य हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ था? तो अमेरिका जो प्रथम विश्व युद्ध में 6 अप्रैल 1917 को शामिल हुआ था। अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में 6 अप्रैल 1917 को शामिल हुआ था, क्योंकि लुसिटानिया जहाज जो जर्मनी ने डुबोया था उसमें अमेरिकन नागरिक शामिल थे और वो भी डूब गए थे। अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल 8 दिसंबर 1941 को हुआ था।
क्योंकि जापान ने 7 दिसंबर को पर्ल हार्बर पर आक्रमण कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा असुमेलित है? रोम बर्लिन धुरी का निर्माण 25 अक्टूबर 1936 को हुआ था, यह सत्य है। दूसरा, एंटी कॉमिंटर्न पैक्ट, तो एंटी कॉमिंटर्न पैक्ट जो 25 नवंबर 1936 को आया था, यह भी सत्य है। तीसरा, रोम बर्लिन टोक्यो धुरी का निर्माण, तो रोम बर्लिन टोक्यो धुरी का निर्माण 6 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस को जर्मनी और जर्मनी, इटली व जापान के मध्य हुआ था, यह भी सत्य है। चौथा है कि भद्रजन समझौता, भद्रजन जो समझौता है यह 2 जनवरी 1938 को इटली व ब्रिटेन के मध्य हुआ था। तो भद्रजन जो समझौता है यह इटली व ब्रिटेन के मध्य हुआ था, 2 जनवरी को हुआ था, लेकिन 1938 नहीं बल्कि उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था। तो 2 जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस को इटली व ब्रिटेन के मध्य हुआ था भद्रजन समझौता। तो 4 नंबर ऑप्शन है जो इसका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मनी तथा लिथुआनिया के मध्य मेमल विवाद सुलझाने के लिए राष्ट्रसंघ के द्वारा किसकी अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था? तो जर्मनी तथा लिथुआनिया के मध्य मेमल विवाद मेमल विवाद को सुलझाने के लिए राष्ट्रसंघ के द्वारा किसकी अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था? तो राष्ट्रसंघ के द्वारा यह आयोग का जो गठन किया था यह किया था नॉर्मन वेंटिवच की अध्यक्षता में। वर्साय की संधि की धारा निन्यानवे के अनुसार जर्मन बंदरगाह मेमल लिथुआनिया को सौंप दिया गया। जनवरी 1923 में लिथुआनिया ने अवैध रूप से मेमल पर अधिकार कर लिया। तब राष्ट्रसंघ के द्वारा विवाद को निपटाने के लिए नॉर्मन एच डेविड की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया और इस आयोग की रिपोर्ट को स्वीकार करते हुए मार्च 1924 में मेमल में रहने वाली जर्मन जाति को स्वशासन का अधिकार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, कौन सा कथन गलत है? पहला है कि आर्थिक मंदी के दौर में चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को काला गुरुवार और उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को काला मंगलवार दिवस मनाया गया। तो आर्थिक मंदी के दौर में 24 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को काला गुरुवार और उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को काला मंगलवार मनाया गया था, यह बात सत्य है। आर्थिक संकट से निजात पाने के लिए आर्थिक संकट से निजात निजात पाने के लिए जून 1933 को वॉशिंगटन में विश्व आर्थिक सम्मेलन का आयोजन किया गया था। तो जून 1933 में जो विश्व आर्थिक सम्मेलन का जो आयोजन किया था यह वॉशिंगटन में नहीं बल्कि लंदन में किया था। तो दो नंबर ऑप्शन इसका गलत है। तीसरा, औद्योगिकृत देशों में जर्मनी पर मंदी का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा। तो औद्योगिकृत देशों में जर्मनी पर जो मंदी का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा था, यह बात बिल्कुल सही है। और चौथा नंबर ऑप्शन है कि 1931 में इंग्लैंड ने स्वर्ण मान का परित्याग दिया परित्याग दिया और मुक्त व्यापार नीति के स्थान पर संरक्षण नीति को अपनाया, तो यह बात भी सत्य है। तो एक, तीन और चार सही है और दो नंबर है जो असत्य है, इसका राइट आंसर है।
आर्थिक संकट से निजात पाने के उपायों पर विचार करने के लिए जून 1933 में लंदन में विश्व आर्थिक सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें चौसठ देशों ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के किस महासचिव की मृत्यु हवाई दुर्घटना में हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के कौन से महासचिव थे जिनकी मृत्यु है जो हवाई दुर्घटना में हुई थी? तो वे थे डेग हैमरसोल्ड। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव नॉर्वे के त्रिगवेली थे। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वितीय महासचिव जो स्वीडन के डोग हेमसोल्ड थे, हैमरसोल्ड थे, जिनकी 1961 में अफ्रीका में एक हवाई दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। तथा संयुक्त राष्ट्र संघ की लाइब्रेरी को हेमसोल्ड लाइब्रेरी के नाम से भी जाना जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ की तृतीय महासचिव यू थांट थे, जो एशिया महाद्वीप से महासचिव बनने वाले पहले व्यक्ति थे, के प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Economic and Social Commission for Asia and the Pacific का मुख्यालय कहाँ है? तो यह मुख्यालय जो बैंकॉक के अंदर है। संयुक्त राष्ट्र संघ के आर्थिक और सामाजिक परिषद के लिए महासभा के द्वारा चौपन सदस्य देशों का प्रावधान किया गया। इसके पांच केंद्रीय आर्थिक आयोग है। यूरोप के लिए आर्थिक आयोग का मुख्यालय जिनेवा में बनाया गया है। एस्केप यानी Economic and Social Commission for Asia and the Pacific का मुख्यालय बैंकॉक में बनाया गया था। लैटिन अमेरिका का आर्थिक सहयोग का मुख्यालय सेंटियागो में बनाया गया। अफ्रीका के लिए आर्थिक आयोग का मुख्यालय जो अदिस अबाबा में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के संघ के अंग महासभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें भी असत्य कथन बताना है। सबसे पहला कथन है कि महासभा की प्रथम बैठक 10 जनवरी 1946 को लंदन के वेस्टमिंस्टर हॉल में हुई थी। तो महासभा की जो प्रथम बैठक है यह 10 जनवरी 1946 को लंदन के वेस्टमिंस्टर हॉल में हुई, यह सत्य है। दूसरा, महासभा की प्रथम अध्यक्ष बेल्जियम के पॉल हेनरी स्पोक को बनाया गया, यह भी सत्य है। तीसरा, त्रिग्वेली को संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम महासचिव चुना गया। तो त्रिग्वेली को जो संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम महासचिव चुना गया था, यह भी सत्य है। चौथा कि सुमा ने महासभा को विश्व की लघु संसद कहा था। तो सुमा ने जो महासभा को संसार की नगर सभा कहा था, जो विश्व की लघु संसद कहा था, यह सुमा ने नहीं कहा था, बल्कि यह कहा था वोंडेनबर्ग ने। तो चार नंबर ऑप्शन है जो इसका गलत है। तो इसमें गलत कथन पूछा है, चार नंबर ऑप्शन इसका राइट होगा। सुमा ने महासभा को संसार की नगर सभा कहा था तथा वोंडेनबर्ग ने विश्व की लघु संसद कहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन और आज की क्लास का अंतिम क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस सम्मेलन में चर्चिल, रूजवेल्ट तथा फ्रांस की निर्वासित सरकार के मुखिया जनरल डिगाल ने घोषणा की थी कि इटली द्वारा दक्षिणी अफ्रीका पर आक्रमण करने से पूर्व ही उस पर आक्रमण कर उसे परास्त कर दिया जाएगा। तो यह घोषणा किसके द्वारा की गई थी, किसने की थी? तो यह की थी कासाब्लांका सम्मेलन में। तो कासाब्लांका सम्मेलन में जो यह घोषणा की गई थी कि इटली द्वारा दक्षिणी अफ्रीका पर आक्रमण करने से पूर्व ही उस पर आक्रमण कर उसे परास्त कर दिया जाएगा। कासाब्लांका सम्मेलन, यह सम्मेलन 14 से 24 जनवरी 1943 को मोरक्को के कासाब्लांका नगर में हुआ था। इस सम्मेलन में चर्चिल, रूजवेल्ट तथा फ्रांस की निर्वासित सरकार के मुखिया जनरल डी गाल ने घोषणा की थी कि इटली द्वारा दक्षिणी अफ्रीका पर आक्रमण करने से पहले ही उस पर आक्रमण कर उसे पराजित कर दिया जाएगा। तो इसी के साथ ही आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। कल की क्लास में हम पढ़ेंगे 1917 की रूस की क्रांति, जर्मन में नाजीवाद, इटली में फांसीवाद का उदय, अरब देश, अफ्रीका और दक्षिणी पूर्व एशिया में राष्ट्रीय आंदोलन और उन्नीस सौ उनचास की चीनी क्रांति। तो कल की क्लास में चार पांच टॉपिक एक साथ ही कवर होने वाले हैं, तो कल की क्लास भी आप जरूर देखना। तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।